ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਤੈਨੂੰ ਸ਼ੌਂਕ ਫੁੱਲਾਂ ਫੁੱਲਾਂ ਦਾ ਰਾਜਾ ਗੁਲਾਬ ਹੈ ਚਾਰ ਬਿੱਗੇ।
अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, जैसा कि आपने प्रीव्यू में देखा है इस तरह का आज मैं आपको ट्रेंडिंग स्टेटस बनाना सिखाऊंगी। उससे पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और गाइस प्लीज़ वीडियो को एक लाइक भी कर देना। तो स्टार्ट कर लेते हैं वीडियो। इसके लिए मैं एक ऐप की ज़रूरत है जिसका नाम है Alight motion. तो Alight motion ऐप को ओपन कर लेते हैं। इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा गाइस। तो अब हमने क्या करना है, प्लस पे टैप करना है, नाइन इंटू सिक्सटीन का रेशियो सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद क्रिएट प्रोजेक्ट पे टैप कर देंगे। इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। तो अब हमने क्या करना है, प्लस पे टैप करना है, मीडिया पे चले जाना है और यहाँ से जाके एक वीडियो लेके आनी है। इस तरह की वीडियोज़ अगर आपको नहीं पता कहाँ से डाउनलोड करते हैं तो उसके लिए मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखी है। वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, तो आप वीडियो को वहाँ से वॉच कर लीजिएगा। तो यहाँ पे वीडियो हमारे पास आ चुकी है। यहाँ प्लस पे टैप करेंगे, वीडियो हमारे पास ऐड हो जाएगी। अब हमने क्या करना है, सबसे पहले वीडियो के ऊपर क्लिक करेंगे, उसके बाद वॉल्यूम के ऊपर चले जाएंगे। यहाँ से इसका वॉल्यूम हम म्यूट कर लेते हैं। इसके बाद इस तरह से वापस आ जाते हैं। अब हमने क्या करना है, इसके अंदर एक पीएनजी ऐड करनी है। तो क्या करेंगे गाइस, प्लस पे टैप करेंगे, यहाँ से रेक्टेंगल सेलेक्ट कर लेंगे, उसके बाद थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे, यहाँ से फिल कंपोजिशन एरिया कर लेंगे। उसके बाद हमने क्या करना है, कलर एंड फिल में चले जाना है। यहाँ से इस वाले ऑप्शन पे टैप करेंगे और यहाँ से हमने पीएनजी बनानी है ब्लैक कलर की। तो क्या करेंगे, इस वाली लाइन को उठा के यहाँ पे ले आएंगे और इस वाली लाइन को उठा के इस तरह से ऊपर को लेके जाएंगे और यहाँ पे हमने इस तरह से पीएनजी तैयार करनी है एक। अब हमने क्या करना है, ये जो वाइट वाला बॉक्स है इसके ऊपर क्लिक करेंगे यहाँ पे। उसके बाद हमने क्या करना है, सेकंड वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करके जैसे ही ट्रांसपेरेंट करेंगे इस तरह से हमारे पास पीएनजी आ जाएगी। अब हमने क्या करना है, इस तरह से वापस आ जाते हैं। उसके बाद इस तरह से क्या करना है, रेक्टेंगल के ऊपर क्लिक करना है, इसको इस तरह से स्क्रॉल करते जाना है। उसके बाद इस वाले ऑप्शन पे टैप करेंगे तो वीडियो के लास्ट तक एक्सटेंड हो जाएगा। अब हमने क्या करना है, इसके अंदर हमने अपने लिरिक्स लिखनी है। तो क्या करेंगे, प्लस पे टैप करेंगे, डबल ए टेक्स्ट पे चले जाएंगे और यहाँ से अपने लिरिक्स लिख लेते हैं। तो गाइज़ यहाँ पे हमने टेक्स्ट लिख लिया है। अब हमने क्या करना है, कलर के ऑप्शन पे चले जाना है। इसका कलर हम यहाँ से वाइट कर लेते हैं। उसके बाद हमने क्या करना है, साइज़ के ऑप्शन पे चले जाना है। तो साइज़ इसका अपने हिसाब से रख लीजिएगा, मैंने साइज़ इसका 28 रखा था। उसके बाद हमने क्या करना है, जहाँ पे रोबोटो रेगुलर लिखा हुआ है इसके ऊपर यहाँ पे क्लिक करेंगे और इसका फ़ॉन्ट जो है मैंने Jameel Noori Nastaleeq रखा था। इस फ़ॉन्ट का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, तो आप वहाँ से ऐड कर लीजिएगा। तो यहाँ पे क्लिक किया और फ़ॉन्ट ऐड हो गया हमारे पास। अब हमने क्या करना है, इन लाइंस के ऊपर क्लिक करके बीच में अलाइन कर लेना है और इसको अपने हिसाब से सेट कर लीजिएगा। मैंने इसको यहाँ पे रखा था। इस तरह से वापस आ जाते हैं। अब हमने देख लेना है पहली लिरिक हमारी कितनी है। तो पहली लिरिक हमारी एक अठारह तक रहती है। तो हमने क्या करना है, टेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे, उसके बाद इस वाले ऑप्शन पे टैप करेंगे तो टेक्स्ट यहाँ से कट जाएगा। अब हमने क्या करना है, यहाँ पे कर्सर को ले आना है। उसके बाद हमने क्या करना है, मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे चले जाना है। उसके बाद हमने क्या करना है, जूम वाले ऑप्शन पे चले जाना है। यहाँ पे एक प्लस का साइन देंगे सेंटर में। उसके बाद यहाँ स्टार्ट में आ जाते हैं, यहाँ पे प्लस का साइन देंगे, इसको हमने इस तरह से जूम कर लेना है इतना। उसके बाद हमने क्या करना है, यहाँ पे आ जाएंगे लास्ट पे, फिर इसको हमने जूम कर लेना है।
इतना कर लेंगे। उसके अब हमने मूव के ऑप्शन पे आ जाना है इस तरह से। उसके बाद यहाँ सेंटर में आ जाते हैं, यहाँ पे एक प्लस का साइन देंगे। उसके बाद हमने क्या करना है, यहाँ पे आ जाएंगे, यहाँ पे एक प्लस का साइन देंगे, इसको सारा उठा के टेक्स्ट को ऊपर की तरफ मूव कर देंगे इस तरह से। उसके बाद हमने क्या करना है, यहाँ लास्ट पे आ जाएंगे, यहाँ पे प्लस का एक साइन देंगे, फिर से हम टेक्स्ट को ऊपर की तरफ मूव कर देंगे। आपने इसी तरह करना है, सेम प्रोसीजर इस तरह से हो गया। अब हमने इसके अंदर कर्व ऐड करना है, तो क्या करेंगे, कर्व के ऑप्शन पे चले जाएंगे। फर्स्ट वाला जो कर्व है सेम ऊपर की तरफ रखना है आपने, और जो सेकंड वाला कर्व है वो हमने इस तरह से नीचे की तरफ रखना है ऐसे। तो एक हमारा ये एनिमेशन कंप्लीट हुआ। तो इस तरह से हमारा ये टेक्स्ट आएगा इस तरह से। अब हमने क्या करना है, इसके अंदर हमने इफेक्ट ऐड करनी है, तो क्या करेंगे, टेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे, इफेक्ट के ऊपर क्लिक करेंगे, उसके बाद ऐड इफेक्ट के ऊपर क्लिक करेंगे। उसके बाद हमने ऊपर से स्क्रॉल करना है यहाँ पे, उसके बाद हमें टेक्स्ट के ऊपर चले जाना है, टेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे। उसके बाद हमने क्या करना है, यहाँ से टेक्स्ट स्पेसिंग के ऊपर चले जाना है, इस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद इसकी स्टैंडर्ड सेटिंग पे चले जाते हैं इस तरह से। अब हमने क्या करना है गाइस, लेटर स्पेसिंग पे आ जाना है, तो क्या करेंगे, यहाँ पे आ जाएंगे, थोड़ा सा इतना पे आ जाएंगे, यहाँ पे एक प्लस का साइन देंगे, इसको हमने ज़ीरो ही रहने देना है। और इसके बाद क्या करना है, लास्ट पे आ जाना है यहाँ पे देंगे। उसके बाद हमने क्या करना है, माइनस में इसको हमने 65 या 63 तक रख लेना है, अपने हिसाब से आप इसको रख लीजिएगा। इतना हो गया हमारा ये एक इफेक्ट कंप्लीट हो गया। एरो पे टैप करके इस तरह से वापस आ जाते हैं। अब हमने क्या करना है, इसके अंदर एक और इफेक्ट ऐड करना है, तो इफेक्ट के ऊपर क्लिक करेंगे, ऐड इफेक्ट के ऊपर क्लिक करेंगे। उसके बाद हमने प्रोसीडर के ऊपर चले जाना है यहाँ से। उसके बाद हमने क्या करना है, रिबन को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद हमने क्या करना है, इसकी स्टैंडर्ड सेटिंग पे आ जाना है। यहाँ पे रिबन को यहाँ से ओपन कर लेते हैं। उसके बाद हमने क्या करना है, सबसे पहले जो मैग्नीट्यूड है उसको हमने कर लेना है 0.195 कर लेना है, इस हिसाब से रख लीजिएगा। इतना हो गया। अब हमने क्या करना है, फ्रीक्वेंसी पे आ जाते हैं। इसकी फ्रीक्वेंसी जो है वो मैंने 3.10 रखी है इतनी। उसके बाद हम विड्थ पे आ जाते हैं, तो विड्थ को हमने 5 रखना है। अब हमने क्या करना है, यहाँ पे फेस के ऊपर आ जाते हैं। उसके बाद यहाँ स्टार्ट में आ जाते हैं, यहाँ पे यहाँ पे एक प्लस का साइन देंगे, इसको हमने ज़ीरो ही रहने देना है। उसके बाद यहाँ पे लास्ट पे आ जाते हैं, यहाँ पे प्लस का एक साइन देंगे, तो इसको हमने कर लेना है 2.34 कर लेना है। इतना हो चुका है। अब हमने क्या करना है, ऑफसेट के ऊपर आ जाते हैं, थोड़ा सा ऊपर से क्रॉल कर लेते हैं इस तरह से। ऑफसेट को हमने रख लेना है 0.090 माइनस में रखना है, तो माइनस में इसको 090 रख लिया। अब हमने क्या करना है, कलर के ऑप्शन पे आ जाना है, तो कलर आप अपने हिसाब से रख लीजिएगा, मैंने ग्रीन रखा था। अब हमने क्या करना है, इसकी स्मूथिंग को बिल्कुल ज़ीरो कर लेना है यहाँ से। इतना हो गया। अब हमने क्या करना है, यहाँ पे आ जाना है, टिंट कलर जो है इसका इस तरह से ऑन कर देना है। उसके बाद इसको अपने हिसाब से रख लीजिएगा। तो मैंने यहाँ से इसका जो कलर है वो ग्रीन ही रखा था। यहाँ पे एंगल के ऊपर आ जाते हैं, तो इसका एंगल जो है वो मैंने 359.5 रखा था। तो इतना हो गया, ये हमारा एक इफेक्ट कंप्लीट हो गया। अब हमने क्या करना है, यहाँ 3 डॉट पे क्लिक करना है, यहाँ से इसको इफेक्ट को डुप्लीकेट कर लेते हैं। जैसे डुप्लीकेट करेंगे यहाँ पे हमारे पास दो रिबन आ जाएंगे, तो ये सेकंड वाला जो रिबन है इसको यहाँ से इस तरह से ओपन करेंगे, उसके बाद ऊपर चले जाएंगे, इस तरह से स्क्रॉल करेंगे। अब हमने क्या करना है, यहाँ पे आ जाते हैं कलर के ऑप्शन पे, तो कलर यहाँ से इसका हम रेड कर लेते हैं, थोड़ा सा ऊपर स्क्रॉल करते हैं।
तो यहाँ से जो इसका टिंट कलर है उसको भी हम यहाँ से रेड कर लेते हैं इस तरह से। अब हमने क्या करना है, यहाँ पे आ जाएंगे फेस के ऊपर। तो हमने क्या करना है, ये वाली जो की है इसको उठा के इस तरफ ले आना है, इस वाली की को उठा के इस तरफ ले आना है, इस तरह से हमने करना है। तो ये हमारा इफेक्ट जो है वो इस तरह से आएगा। अब हमने क्या करना है, इसके अंदर एक और इफेक्ट लगाना है। तो टेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे, इफेक्ट पे जाएंगे, ऐड इफेक्ट के ऊपर क्लिक करेंगे। उसके बाद हमने क्या करना है, यहाँ ब्लर के ऑप्शन पे चले जाना है और यहाँ से हमने मोशन ब्लर को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद हमने क्या करना है, इसकी स्टैंडर्ड सेटिंग को यहाँ से ओपन कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ से इसको ओपन करेंगे इस तरह से और उसके बाद हमने इसको यहाँ से कुछ नहीं करना, जस्ट एरो पे टैप करके यहाँ से वापस आ जाएंगे। अब हमने क्या करना है, इसके अंदर एक और इफेक्ट लगाना है। तो इफेक्ट के ऊपर क्लिक करेंगे, उसके बाद हम ऐड इफेक्ट के ऊपर क्लिक करेंगे। उसके बाद थोड़ा सा ऊपर स्क्रॉल करेंगे, यहाँ टेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे। उसके बाद हमने टेक्स्ट ट्रांसफॉर्म के ऊपर यहाँ से क्लिक कर देना है। उसके बाद हमने ऊपर स्क्रॉल करना है, यहाँ पे जहाँ लिखा हुआ है लेटर स्केल आउट, तो हमने क्या करना है, इसके ऊपर इस तरह से क्लिक कर देना है। जैसे इसके ऊपर क्लिक करेंगे यहाँ पे टेक्स्ट ट्रांसफॉर्म हमारे पास आ जाएगा। तो इसको यहाँ से ओपन कर लेते हैं इस तरह से। तो आप इसको अपने हिसाब से सेट कर लीजिएगा। तो मैं इसको थोड़ा सा यहाँ पे कर लेती हूँ आगे, इतना इतना हो गया। उसके बाद ये हमारा इफेक्ट जो है कंप्लीट हो गया। एरो पे टैप करके इस तरह से वापस आ जाते हैं। इसको हमने यहाँ से कुछ नहीं करना, तो ये इस तरह से हमारा इफेक्ट आएगा। अब हमने क्या करना है गाइस, नेक्स्ट लिरिक्स लिखनी है। तो उसके लिए क्या करेंगे, इस टेक्स्ट को यहाँ से सिलेक्ट करना है, इस वाले ऑप्शन पे जाना है, यहाँ से कॉपी लेयर कर लेनी है। जैसे कॉपी लेयर करेंगे उसके बाद हमने इसी ऑप्शन पे दोबारा टैप करना है। उसके बाद यहाँ से पेस्ट लेयर करेंगे। जैसे पेस्ट लेयर करेंगे हमारे पास नेक्स्ट टेक्स्ट आ जाएगा। नेक्स्ट लिरिक्स जो हमारी है तीन पच्चीस तक रहती है। तो हमने क्या करना है, टेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे, उसके बाद यहाँ टाइम ड्यूरेशन पे चले जाएंगे। उसके बाद इस वाले ऑप्शन पे टैप करेंगे तो ये हमारा जो इफेक्ट है यहाँ तक आ जाएगा, हमारे लिरिक्स भी साथ ही आ जाएंगी। अब हमने क्या करना है, इसको एडिट करना है। तो एडिट टेक्स्ट पे चले जाएंगे और यहाँ से हमारी नेक्स्ट लिरिक्स लिख लेते हैं। यहाँ से हमने अपनी आईडी ऐड करनी है, प्लस पे टैप करेंगे, उसके बाद डबल ए टेक्स्ट पे चले जाएंगे। उसके बाद यहाँ से हमने कीबोर्ड चेंज करना है, तो इस वाले ऑप्शन पे टैप करेंगे और यहाँ से जो फ़ॉन्ट कीबोर्ड है यहाँ से मैं सिलेक्ट कर लेती हूँ। तो गाइज़ यहाँ से कीबोर्ड मैंने चेंज कर दिया है। इस कीबोर्ड का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, तो आप भी वहाँ से उसको ऐड कर लीजिएगा। अब हमने क्या करना है, स्क्वायर्स के ऊपर क्लिक कर दिया तो ये वाला कीबोर्ड हमारे पास आ गया। तो यहाँ से अपनी आईडी इसमें ऐड कर लेते हैं। तो यहाँ से आईडी हमने ऐड कर ली। अब हमने क्या करना है, इस कलर के ऑप्शन पे जाएंगे, कलर इसका वाइट कर लेते हैं। उसके बाद साइज़ के ऑप्शन पे चले जाएंगे तो साइज़ इसका थोड़ा छोटा कर लेते हैं, इतना फोर्टीन रखा था मैंने। उसके बाद हमने क्या करना है, यहाँ से बीच में अलाइन कर लेते हैं इन लाइंस के ऊपर क्लिक करके और इसको यहाँ पे ला के सेट कर देते हैं। तो इतना हो चुका है। कीबोर्ड को दोबारा से हम यहाँ से चेंज करेंगे। इस तरह से हो गया। हमने देख लेना है जहाँ पे हमारी लिरिक्स जहाँ तक नीचे आ रही है तो हमने क्या करना है, इसको यहाँ पे उठा के ना इस तरह से तो यहाँ तक ले आना है इस तरह से। इतना हो गया। अब हमने क्या करना है, इसको साइड पे स्क्रॉल करते जाना है। इस वाले ऑप्शन पे टैप करेंगे तो वीडियो के लास्ट तक एक्सटेंड हो जाएगी हमारी आईडी। अब हमने क्या करना है, इस तरह से वापस आ जाते हैं। उसके बाद हमने क्या करना है, प्लस पे टैप करेंगे, डबल ए टेक्स्ट पे चले जाएंगे और यहाँ पे हमने इमोजी ऐड करनी है। हमने इसके अंदर इमोजी ऐड कर दी तो इमोजी हमें यहाँ से नज़र नहीं आ रही। तो अब हमने क्या करना है, कलर के ऑप्शन पे चले जाना है। उसके बाद हमने क्या करना है, सेकंड वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करके जैसे ही ट्रांसपेरेंट करेंगे इमोजी हमें नज़र आना शुरू हो जाएगी। अब हमने क्या करना है, यहाँ साइज़ पे आ जाना है, तो इसका साइज़ अपने हिसाब से रख लीजिएगा। तो मैंने इसका साइज़ जो ट्वेंटी रखा था। उसके बाद हमने क्या करना है, जहाँ पे रोबोटो रेगुलर लिखा हुआ है इसके ऊपर क्लिक करेंगे। इसका जो फॉन्ट है वो मैंने आई ओ एस फिफ्टीन रखा था, तो यहाँ से इसके ऊपर हमने क्लिक करके ये फॉन्ट हमारा यहाँ पे ऐड हो चुका है। अब हमने क्या करना है, इस तरह से वापस आते हैं और स्क्रॉल करते जाएंगे। उसके बाद हमने क्या करना है, इस वाले ऑप्शन पे टैप करेंगे तो इस तरह से वीडियो के लास्ट तक एक्सटेंड हो जाएंगी ये इमोजीज। अब हमने क्या करना है, मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे चले जाना है। इसको हमने क्या करना है, यहाँ पे ला के सेट कर लेना है। आप अपने हिसाब से इसको रख लीजिएगा, मैंने इसको यहाँ पे रखा था। अब हमने क्या करना है, इसके अंदर एक इफेक्ट ऐड करना है। तो क्या करेंगे, ऐड इफेक्ट के ऊपर क्लिक करेंगे। उसके बाद हम थोड़ा सा ऊपर से स्क्रॉल करेंगे। उसके बाद ओपेसिटी एंड विजिबिलिटी में चले जाएंगे। यहाँ से ब्लिंक को सिलेक्ट कर लेंगे इस तरह से। उसके बाद हमने क्या करना है, इसकी स्टैंडर्ड सेटिंग को यहाँ से ओपन कर लेते हैं। उसके बाद हमने एरो पे टैप करके इस तरह से वापस आ जाना। तो ये हमारा इफेक्ट लग चुका है यहाँ पे। तो गाइज़ हमारी वीडियो बन के रेडी हो चुकी है, मैं आपको प्ले करके दिखा देती हूँ। इस तरह की बनी है गाइज़। उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अच्छी लगे तो प्लीज़ एक लाइक कर देना और साथ ही मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। फिर मिलेंगे एक नई ट्रेंडिंग और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, टेक केयर, बाय बाय।